जै येशु जै जै येशु जै प्रभु जै जैकार सिरे जन हार पालन हार तारण हार जै जै येशु जै येशु देनों का दुख हरने वाला रेदे में शाती हरने वाला देनों का दुख हरने वाला रेदे में शाती हर में वाला जै जन रंचन जै दुख भंजन जै जन रंचन जै दुक भंजन जै प्रभु जै जैकार सिरे जन हार पालन हार तारन हार जै जै येश्यू जै जै येश्यू मित्यों बाधन बाजन हार आक्षय जीवन देवन हार आ रोगिन शोकिन एक अधारा रोगिन शोकिन एक अधारा जै प्रभु जै जै कार इसरे जन हार पालन हार तारन हार जै जै येश्यू जै जै येश्यू जै जै कार करो सब प्यारो नर रा एक शंग को खायो नारा मारो जै लल कारो नारा मारो जै लल कारो जै प्रभु जै जै कार इसरे जन हार पालन हार तारन हार जै जै येश्यू जै जै येश्यू मैं माफिछ चाहता हूं के कुछ ट्रांस्मिशन में प्राब्रम को जैसे हम प्रोग्राम को कुछ देख के लिए जारी ना रख सके लेकिन चलते हम इसी दोफसे खुदान की रम्दोस्त ना तरते हैं वक्तिम पाई उनकर दोस्त को लीजिए और प्रोग्राम को आगे करते हैं तो आपका शुक्र दा करते हैं एक खुदामन यसी मेरे और आपके लिए इस सली पर चखाया गया ताज कंडे आना सेरे उते तरे मारा खावंदा दुख भी तुजरे दुश्मन बन बन जते मूते मारं तपे तेनु सारे हाए हाए तेरे दुखने बारे हता पैरा बिचिकिल नेजे विने आ है दिल यसु प्यारे हाए हाए तेरे दुखने बारे हता पैरा बिचिकिल नेजे विने आ है दिल यसु प्यारे हाए हाए तेरे दुखने बारे हाए हाए तेरे दुखने बारे अपने हांकों को यसु की तरफ उठा दिजी अपनी आंके बाद क्यों ही यसु के लहू की कुद्रत इस सगा पर शिपा का काम करने को काची कटे आदा सिर उते तरे आ मारा खावंदा दुख भी तुझरे या कैये ताज कटे आदा सिर उते तरे आ मारा खावंदा दुख भी तुझरे या दुश्मन बन बन जती उते मारा खावंदा पे तेनों सारे हाए हाए तेरे दुख ने बारे हता मैरा विची गिल ने जे विन्या है दिल ये सू प्यारे हाए हाए तेरे दुख ने बारे आज कर दोता मैं ते करे विन्या है है ने खावंदान उन व्र Dasimento डillर कॉँ़ हाए हा छान पावंदारे पारी सूनी मोटे जगाते जालम तरिसे जरावी नकादे यही राहे कलवरी का मेसिज है यही राहे कलवरी का पेगाम है के मेरे और आप के लिए कलवरी का शहजादा तुक उठाबा वो जसली तेरी और मेरी थी मेरी भैं मेरे भाई वो यह सूने आपने काम्बे पर रुखा थी बारी सूनी मोटे जगाते जालम तरिसे जरावी नकादे चुली चुखिके जावर राविच थे दे खावर गम दे मारे हाए हाए तेरे दुख ने मारे हाए हाए तेरे दुख ने मारे गई हता पैरा विच फिने जे विन्या ए दिन ये सुप यारे हाए हाए तेरे दुख ने मारे बहुत खुरसुरत ये गीत अथा प्यारा मिच किल नेजे विन्या है दिन अधाने वले दिनों में हम आपके लिए और भी खुरसुरत गीत और मज़मीर लेकर आएंगे और मैं उमीद करता हूं कि आप इन तमाम प्रोग्रेम से बखत पाएंगे once again please accept my apology due to this interruption of program still I think there is some problem with my system so I'll try to fix this one तो खुदाओं के पाक किलाम को लीजिए हम खुदाओं के जिंदा पाक किलाम को मिलकर सीखेंगे as usual जैसे अब जानते हैं कि this is a practice कि हम इस program में खुदाओं का पाक किलाम मिलकर बाढ़ते हैं तो इमाल की किताब उसका इसरा बाब की पहली आयस से लेकर दस आयात तक खुदाओं के पाक किलाम को हम देखेंगे सफ़ा नंबर 109 पर इमाल की किताब उसका तीन बाब The Book of Acts in the New Testament Chapter 3, verse 1 to 10 खुदाओं के पाक किलाम को देखें इससे पहले कि मैं खुदाओं के पाक किलाम के तरुब भड़ू तो मैं आपसे दुर्फास करना चाहता हूं कि आप उन तुमाम दोस्तों को अजीज़ों को जो कि शुरू में प्रोग्राम को देख रहे थे बर डू टू टू सम प्रॉब्लम लाइंग ड्रॉप हो गई है और नहीं देख पा रहे तो मेरे बने करके आप जरू उनके साथ इस लिंक को शेयर करें अपने दोस्तों जिनको भी आप जानते है या आपके जो लिस्ट पे जो लोग हैं उनको आप जरू इस बारे में बताएं ये एक मिनिस्टरी है एक खिदमत है जो मिलकर कर सकते हैं तो मैंने भी शेर की रहे हैं बहुत सारी दोसें आए इसलिक को आप भी जरूरो है निके साथ इसलिक को शेयर करें और आortion अधान के पाकलाएं को मिलकर तलावत करते हैं इमाल उसका तीन बाब और उसकी पहली आएसे पत्रस और यहुना दुआ के वक्त यनि तीसे पहर हैकल को जा रहे थे और लोग एक जनम के लंगड़े को ला रहे थे जिसको हर रोज हैकल के सुराज़ा पर बठा देते थे जो खुबसुरत कहलाता है ताकि हैकल में जाने वालों से भीक मागे जब उसने पत्रस और यहुना को हैकल में जाते देखा तो उन से भीक मागी पत्रस और यहुना ने उस पर गोर से नजर की और पत्रस ने कहा हमारी तरफ देख बूल से कुछ मिलने की उमीद पर उनके तरफ मतवज़े हुआ पत्रस ने कहा चांदी सोना तु मेरे पास है नहीं मकर जो मेरे पास है वो तुझे दिये देता हूँ यसुन नासरी के नाम से चर्पिर और उसका दाना हाथ पकड़ कर उसको उठाया और सिदम उसके पाओं और टकने मजबूत हो गे और वो कूद कर खड़ा हो गया और चलने पिरने लगा और चलता और कूद था और खुदा की हम्द करता हुआ उनके साथ हैकल में गया और सब लोगों ने से चलते पिरते और खुदा की हम्द करते देखकर उसको पेचाना कि ये वो ही है जो हैकल के खुबसूरत वाज़ दो बैठा भीक मांगा करता था और समाधरे से जो उस पर वाक्य हुआ था बहुत दंग और हैरा हुए खुदावन के सुन्दर पाक लाम के पड़े सुने और समज़ जाने पर खुदावन की बरकत हो आमिन आएगée तौहाम के खुदावन तूर रहिमो करेम है कहर करने में धїमा और शक्त में गनी है हम तेरी खुबसूरती के लिए तेरे जाह डाल के लिए तेरी गुद्र, तेरी एक्तियार के लिए तेरे शुकर करते हैं और इस सुक्रत है खोदावन, हम धुआ करते हैं कि आज के कलाम को हम सब के लिए बाबरक़ ठेरा अपने लोग Dale got的, यिसू के बाबरक़ नाम में हम ये दण ़ाते हैं आमेर बुज athletic जब हम कीज़ लेने जाते हैं, खरीदने जाते हैं तो हमें सबसे फहले जो बात देखने क्यों होती है हम देखते हैं किस चीज़ की बैलियो क्या है जो भी price tag उस पे लगा होता है हम उसको देखकर इस बात को जहने कोश्श। करते हैं जो भी इस चीज़ की कीमत ठेहराई गई है क्या ये शेट जो है ये चीज़ जो है उस कीमत के मताबिक है के नहीं। इंसान चीज़ों की वैलियू सेट करते हैं उसकी कीमत ठेहराते हैं। और जब हम किसी चीज़ की कीमत तैय करते हैं तो हमें इस बारे में मालूम होता है जानते हैं कि इस चीज़ की कदर और मंजल जो है वो क्या है Everything is perishable सब चीज़ें जो हैं वो फानी है खुदा गेर फानी है खुदा नहीं इनसान को जब अपनी सुरत और शभी पर बनाया तो हम देखते हैं खुदा के नजदीक इनसान की क्या कदर और मंजलत है क्या आमियत है कोई भी इनसान जो है वो दूसरे इनसान की कीमत तैय नहीं कर सकता Because you are so precious You are so valuable in the eyes of God और हम अपने नहीं बलके कीमत से खरीदे गए है हमारी जिन्दगी खुदा की तरफ से है वो जिन्दगी का मंबा है World cannot set the price of the human being कोई भी इनसान जो है वो किसी दूसरे इनसान की कीमत नहीं ठहरा सकता आपकी जो value है आपकी जो आमियत है उसको आपका creator जो है जो आपका खालिक और मालिक है वो जानता है इसलिए किसी भी शहस को ये हक नहीं पहुंचता कि वो आपकी जो value है उसको set कर सके और कभी भी किसी को allow ना करें कि वो आपको approve ये disapprove करें you don't need people approval और उनकी validation जो है वो आपको नहीं जरूरत because you are so valuable in the eyes of God God design the human being खुदा ने इनसान को बनाया उसको खुदा ने अपनी सुरत अपनी शिभी पर बनाया आज हम इस बात पर गोर करेंगे कि मैं और आप हम खुदा की नजर में किस तरीके से आहम है कितनी हमारी value है और फिर ये कि हमें दूसरों की जो आहमियत है दूसरों की जो value है उसको भी हमें अपने जहन में रखना है कि how the other people they are valuable in the eyes of God और हमें उनकी कैसे इज़त करनी है ये शर्चन रूल्स विन ये अप उसकी जो कास्ट होती है जो बनाने की जो उसकी कीमत होती है आप उसको देखते है और इसलिके से जो आपकी मेनत होती है उस पर आप निगाह करते है वक्ते साथ साथ जो चीज़ें होती है उनकी जो कीमत है उनकी जो value है वो कम होती जाती है मगर इनसान जो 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 से खुड़ाने बनाया दुनिया के शुरू से लेकर आज तक उसकी जो अहमियत है वो उसी तरह दे है और हम खुड़ा के शुकर दा करते है कि God knows our value and God give his light for us खुड़ाने इसकदर हमसे प्यार किया उससे अपना आप जो है वो हमारे लिए दे दिया इन दिनों जब हम रुजों के आयाम में से गुजरे हैं and we are meditating upon the word of God we are spending time in prayer it is very important to think about your value हमें इस बारे में जाना है इसके कुछ असूल है जिनको हमें अपने जहन में रखना है कि हमें खुडा से भी महबत करनी है और खुडा के लोगों से भी प्यार करना है इसके लिए जो पहला जो असूल है वो ही है कि when we are talking about the importance and the value of the human being think about your attitude हमारा रुएया जो है वो दूसरे लोगों के साथ हो है वो कैसा है जिनरोसिटी जो है फराख दिली जो है ये बड़ी जरूरी है are you adding the value of the life of the other people आपकी जो contribution है वो दूसरों के जिन्दगी में क्या है here I'm not only talking about the generosity in relation to the money but I'm talking about your own life आप अपकी जिन्दगी से दूसरों के जिन्दगी में क्या value जो है वो add करते हैं मेरे साथ खुडावन के पाक कलाम को देखिए Proverb chapter 22 इमसाल उसका बाइस बाइस बाफ और उसकी नावी आए खुडावन के पाक कलाम को देखिए जो नेक नजर है बरकत पाएगा क्योंकि वो अपने रोटी में से मस्कीनों को देता है when you are sharing the resources God's given resources each and everything belongs to God but when we are sharing all the resources with the needy वो लोग जो के जरूरत मंद हैं तो this is the generosity आफ राख दिली के साथ उनके साथ इन चीज़ों को बाढ़ते हैं the second thing which is also very important which is boldness and confidence courage ये भी जरूरी है कि जब आप किसी चीज़ की आहमियत को जानते हैं you need to declare that there shouldn't be any fear to tell the people के जो इनसान है वो valuable है जब हम oppression को देखते हैं जब हम दुनिया में देखते हैं किसरे किस अबलीज जो है वो लोगों को तबाह बरबाद कर रहा है so we need to take the stand हमें इस बात के लिए जुरत का मजाहरा करना है when the innocent people they were killed by the terrorist जब वो उनको मारते हैं उनको कतल करते हैं जब हम persecution को देखते हैं जब हम हिसारिसानी को देखते हैं जब हम दुखों को मसाहिल को इस दुनिया में देखते हैं then you have to take a courage you need to be bold और आपको उनके लिए stand लेना है खुदान का कलाम कहता है अगर आप गरीब और मस्कीन की आवास को सुनकर अपने कान बंद कर लेंगे तो खुदान कहता है कि मैं भी जब आप उकार होगे तो मैं भी नी सुनूँगा मैं अपने कान जो है वो बंद कर लूँगा अधर तिंग इस विचिस अलसो वेरी वाइचल विचिस लव खुदान ने जो महब्बत हमारे दिलों में उचे लिए है जब तक आप दूसरों से प्यार नहीं करते सिर्फ कहने से नहीं खुदान के पाक लाम को देखे पहला यहना का खथ उसका चार बाप सिर्फ यह कहना जी वे हैं आपकी बड़ी कदर करता हूँ मैं दिल में आपके लिए बड़ा प्यार है अमें प्रैटिकली जो है दूसरों के लिए कुछ करने की जरूरत है यहना का पहला खथ उसका चार बाप और उसकी उन्हीं साइद हम इसलिए महबद रखते हैं कि पहले उसने हमसे महबद रखी So we need to acknowledge the love of God हमें खुदावन की महबद को जानना है उसका इकरार करना है और खुदावन की महबद हमें इस बात के लिए कायल करती है कि हम दूसरों से प्यार करें दूसरों की इज़त करना दूसरों के खिद्मत करना और सुलाव और सलामती के लिए कोशिश करना That is adding value in the light of the other people यह है दूसरों के जिए में आप उनकी आहमियत को समयते हुए उनकी एज़त करते हैं खुदावी इस मसी ने किस तोर से जो है वो हमारी गदर की That is a very important question सबसे पहली जो बात हम देखते हैं खुदा ने दुनिया से ऐसी महबत है कि उसना अपने इकलोता बेटा बेटा पक्त दिया तक जो कि इस पर एमान लाए हलाक नोबल के हमेशन की जिन्भी पाए और पालू से कहता है कि अगर जो खुदा की सुरुत पर था उसना से कब्जा में रखने की जिना समझा बलकि अपने पुखाली कर दिया खादम भी सुरुत इस तिया की और उसने मौत बलकि से लिए मौत जो है वो गौहरा की इंकर्नेशन और कुरुसिफिक्षिशन आप अबर सेवियर लॉर्ड जिस ग्राइस्ट इस वेरी इंपॉर्टर मुनी तो रिमेंबर तै धन हम देखते हैं खुदामी समसी ने जो हीलिंग की जो मिनिस्टरी थी शिफा का जो काम तो किया खुदामी लोगों को तालीम दी उनकी हिद्मत की और जब हम देखते हैं खुदामी समसी ने मुर्दों के सिंदा किया अब ये बड़ी एक हुश्वरत बात है कि खुदामी के निजदीग जो रिलेशिंशिप है उसके कितनी आमियत है जिनके अजीज मर जाते जैसे हम लाज़र की कहाने में देखते हैं कि लाज़र जब मर गया तो उसके बेहने जो है वो परेशान थी और दुखी थी तो खुदामी ने उनके दुख को समझा और खुदामी ने चार दिन के मुर्दा लाज़र कुझा है वो जिन्दा किया खुदामी ने भूकों को खाना खला है यौना कंजीली बेहां को चटा बाप जब खुदामी एक बड़ी भीड को देखा तो उसको उनके पतर्स आया और जब शागिर्दों को बला है कि इनको कुछ खाने कर दो तो खुदामी जो है वो हमारी फिजिकल जो नीड है उसके बारे में फिकर करते हैं उसको मालूम है कि हमारी जो बॉड़ी है इसको खुराक की जरूरत है खुदामन के पांक लाम में हम जब देखते हैं इस बात को जो सामन दे माउंट है जो हम पहले साथ भॉब जो हम को देखते हैं मुकद्स मत्ती का अंजिली बयान तो खुदामन ने कहा कि इस बात की फिकर ना करो तो फिर ये सब चिज़ें भी तुम को मिल जेंगे कल के लिए फिकर ना करो कल अपने फिकर आप कर ले आज का दुख आज के लिए काफी है तो खुदामी इसमसी ने भुकों को खाना खिलाया, लोगों को शिफा दी और खुदामी इसमसी बुरिड थे और हमें उसने मखल सी और रहाई बख्शी Certain things we need to remember in the light of the word of God खुदामी इसमसी की जो सबसे बड़ी जो मिनिस्ट्री है जो लोगों की जिंदगी में उसने value add की, वो थी restoration बहाली का काम, लोगों को बहाल करना, अभी हमने खुदामी के पाक कलामे से इस बात को देखा के ना सिर्फ खुदामी समसी बिख को शागिर्ण भी किस तरी के से तो खुदामी समसी जो है वो लोगों को दुख और तकलीफ में नहीं देख सकते थे एक शख्स जो के बद्रूग इता था मुकद्स मरकस का अंजीली बियान उसका साथ बाब, उसकी पच्छी से तीस आयात में हम इस बात को वाकित को देखते हैं वक्त की कमी के बाइस मैं तुमाँ वाला जात को खिलावत नहीं करूँगा लेकिन मैं आपको रेफरेंस जर्वाद यह दे रहा हूँ के मुकद्स मरकस का अंजीली बियान, उसका साथ बाब, वहां पर हम इस बाद को देखते हैं एक से, एक शब्स जो के कबरों में रहता था, बद्रूब रिपता था, अपने ताहीं पत्र जख्मी करता था, लोग उसको बेड़ियों से बांते हैं तो उनको तोड़ देता था, तो ही बस इने ग्रेट पेन, खुदामी इस बसी ने उस शफिस को जिसमें बद्रूआती लचकर था, खुदामी इसको शिफा दी, इससे हम खुदामी की महबत को, इस बात को जानते हैं, तो मैंनी अधर पीपल अरॉंड डियर इन जाट प्लेस और उस गरासीनियों के अलाके में जापर खुदामी गे, वहाँ पर और भी बहुत सरे लोग थे, बट वाइ जिस वस कंसर्ण अबॉर डैट परसन, क्यों खुदामी ने इस शिफा दी, इसलिए के खुदामी इसी को भी दुख और तकलीफ में नहीं देख सकते, डाको जो के सलीप पर था, मुकदस लुका कंजिली मैं, उसका तैस बाफ, उसके तालिस से तालिस आए तक, वर्स पॉर्स पॉर है, और ये बेगुना है, खुदामी ने से कहा कि तू आज ही मेरे साथ फर्दास में होगा, तो खुदामी जो है वो लोगों की फिकर करते हैं, खुदामी लोगों से प्यार करते हैं, और हम देखते हैं कि जो खुदामी के शागिर्द हैं, वो खुदामी के फुट स्टेप वो हम देखते हैं कि हैकल में गे तो वहाँ पर एक शख्थ जो कि लंगड़ा था और लिखा कि जनम के लंगड़े को आ रहे थे तो वो फूम दे बर्थ, वो बर्थ वो ने गुड़ पुजिशन वो चल पिर नहीं सकता था तो हम देखते हैं कि जब उन्होंने उस शर्फ के वो मिले तो वो भीग मांगा करता था तो लोग उसको लेकर वाँ चोड़ दाते थे और वो उससे वो डैट वस सोर्स ओफ इंकम पर अधर पीपल तो बत्तर सोर्य होना को जब उस देखा तो वो उससे भीग मांगे उनके तर मतवज़ हुआ तो पत्तर से काकर चांदी सोना तो मेरे पास नहीं मंगर जो मेरे पास उसे दिये देता हूं यह समसी नासरी के नाम से चल पर यहापर मैं जब इस इन आयात को पढ़ रहा था तो मैं देख रहा था ज़रा दोबारा इसको देखिएगा गौर्स के साथ और अधाना हाथ पकड़को उसको उठाया और सिदा मुसके पौंट तकने मजबूत हो गए हम इस बात को देखते हैं कमपैशन और फेथ इस तू थिंग्स पहरी बात कि शागिर्दों ने उस पर अरहम किया और उसे शफा दी दूसरी बात कि अन्हों ने बड़े इमान के साथ जब उस अंधे को उन्होंने शिफा दी तो उन्होंने उसका हाथ पकड़ा और अभी तक वो खड़ा नहीं हुआ था लेकिन यू कन सी था कॉन्फिडंस उनकी जिन्गी में आप इस एत्माद को दे सकते हैं कि उन्होंने उसका हाथ पकड़ा और उसको उठा कड़ा किया उ उनको खुद अपने अंदर ये confidence बने जिए when they are praying for someone, so they need to be very confident के दिन के लिए वो दौा करे हैं, खुदा हम ने उसको शिफा दे दी है, और जो कि जो हम खुदा हम से मांगा है, वो पाया है, तो हम यहां पर इस बात को भी देते हैं, तो अगे एक और हम वाके को देते हैं, गयब दान अरू थी, वो गयब वही से अपने मालकों के लिए बहुत कुछ कुमाती थी, वो पालूस के और हमारे पीछे आका चलाने लगी, कि ये आदमी खुदा ताला के बंदे हैं, जो तुमें नजात की राद बताते हैं, वो बहुत गिनों तक ऐसा ही करती रही, आखर पालूस सफ्त रंजिदा और फिर कर रूसे का कुछ मुझे, मैं तुझे ये समसी के नाम से कुम देता हूं, कि समसी निकल जा, वो सी घड़ी निकल गई, तो हम देखते हैं कि ये जो औरत थी, ये मालकों के लिए पैसा कमाती थी, that was another example कि how she was producing the money for the other people, so people they were so selfish for their personal gain, they were using that woman, और अपने जाती मफाद के लिए, लालज के लिए, वो उस औरत को जो है, वो इस्तमाल करते थे, वो लड़की को इस्तमाल करते ताकि उनके लिए अमदिनी का जरिया हो, unfortunately there are people in our society, those who are using the name of Christ, those are using the people for this personal gain, जो अपने जाती मफादात के लिए, जाती पाइदे के लिए, जाती उसे लोगों को abuse करते हैं, use करते हैं for their personal motives, अपने जाती पाइदे के लिए, लालज के लिए, कारोबार के लिए, जाती मफाद के लिए, तो हम देखते हैं कि खुदा हम जो है, वो चाता है कि हम ऐसे लोगों की मदद करें और उनका साथ दें, ऐसे लोग जो के trapped हैं, जो के जो के गुना में फंसे हुए हैं, हमें उनकी मदद करनी हैं, और ना सिर्फ spiritually, physically, we need to know their needs, और नजाती ही है, खुदावन ये चाहता है, कि हम लोगों को खुदावन के पास लें, those were boundage, in the bondage, जो के बद्रू गिफता हैं, जो के दिगर मुश्कलात में जो हैं, वो फंसे देखना है कि हर शक्त जो है, जो दुनिया में है, without the discrimination, regardless of ethnicity, social status, background, उसकी ability, जो है, young and old, men and women, they are all crying for equality in the society, तमाम लोग जो है, वो इस बात के लिए करा रहे हैं, उनको इज़त की, उनको मुहबत की जरूरत है, उनको आपकी मदद की जरूरत है, और अजिसों इन दिनों जैसे कि मैंने आपसे इस बात को बांटा के, I was a mission trip in Pakistan, and I have seen very closely the people, those who are in need, those who are crying, जो के social जो oppression है, उसका शिकार थे, तो सब को खदावन की महबत की, खदावन के प्यार की जरूरत है, हमें ना सिरूरत है, कि ऐसे लोगों को उनकी मदद करनी है, उनको दे other people, those who are seeking purpose in their life, जो अपनी जिनगी में खदा के मकसद को पूरा करना चाहते हैं, और खदावन ने उन पर अपने इस मकसद को इजहार किया है, हमें उनके भी मदद करनी है, ताकि वो अपनी जिनगी में, जो खदावन उनको प्लैन दिया है, जो मनसुबा दिया है, हम उनमें उनकी मदद कर सके, नोबड़ी जिनगी में इस इस आइलन इस वोल, हम देखते हैं कि इस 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 वोन्डरफूल एग्जैमपल इस वोल जिनगी में, जो पालूस है, जब वो मुक्तलि करीस्या में जो तीन बशार की सफ़़ज़ जो है, पालूस सुन ने किये, और उसमें ह जरूरतों को पूरा करते थे, अपनी जैदाने बेच बेच कर, एक दूसरे के इत्याजें जो है, वो रफ़ा करते थे, और खुदावन जो है, वो हर रोज ने लोगों को उनमें मिला देता था, और देवा दल्लिवी एग्जैमपल अप लाव उप क्राइस्ट, तो हमें इ एसे लोगों की जिन्गी में वैल्यू जो है, वो एड गरनी है, और सबसे जो बड़ी मैंने आपको उख़ेंपल दी, खुदाव इसमसी की, ये खुदाव इसमसी ने कैसे हमारी जिन्गी में एक बहुत बड़ी वैल्यू एड़ की है, कि उसले हमें अपने कीमती खुं से लिया है और हमें अपने खामदान में शामल किया है हमें अपने बेटे और बेटियां बनाया है हम खुदाओं के शुक्र अदा करते हैं खुदाओं की इस महबत के लिए खुदाओं की इस प्यार के लिए तो आज इस मादम से मैं ना सिर्फ आपका शुक्र अदा करना चाहता कि आप जहां केहीं भी हैं, आपकी जो भी सिच्विशन है, आप उसमें खुदाओं के बास आएं, खुदाओं से दुकास करें, कि जैसे उसने हमें अपने कीमती खुन से खरीदा है, जैसे उसने हमसे प्यार किया है, इस अवर रिस्पॉंसिबिलिटी, इस अवर ड्यूटी आड़ वेल्यू इन दे लाइफ और अधर पीपल, उनकी आमियत को समझें, और उनसे प्यार करें, बहुत सारी लोगों ने मुझे कहा कि पाई सब वाई यूर ट्रेवलिंग सो फार, आप क्यों इतना सब कर रहे हैं, और वाई यूर हैं, और वाई यूर हैं, बिकॉस पर स करते हैं, इकुर डी-वेल्यू करते हैं, बिकॉस यूर्ट ने एंसानों से इतना प्यार किया, उस्ने आस्मानी मुकामों को छोड़ा, यह दुन्या में आगया, इस इस्टर के मौका पर, आजसर खुश्जम में इस बात को जिन में रखना है, लिए ब्रेंग ने बिदिए upon the word of God. You need to be thankful to God. हमें खुदाओं की शुक्रजारी करनी है कि खुदाओं ने मुझ से और आप से प्यार किया. और क्या ये मारी जूटी नहीं है? क्या ये मेरा वर्ज नहीं है? कि हम पूसरों से वैसी महबत करने जैसे खुदाओं ने हमसे महबत की. तो मेरी ये आप से दुर्खासत है कि लोगों की कदर करना सीखें. लोगों से प्यार करना सीखें. जब आप इस बात को जान जाएंगे. कि आप खुदाओं के नजदी इस कदर इंपॉर्टन है. इस दिम्या के लोग जिसको खुदाओं ने बनाया. उनके खुदाओं के नजदी कितनी. हम यह था बहुत अफ़ा हम इस बात को सोचते हैं. लिए खुदाओं का लिए वादा जो है कि मैं बहुत जल्दा आ रहा हूँ. वो क्यों पूरा नहीं हो रहा है. उसकी एक वज़े जो है. हम यह खुदाओं किसी की लाकत नहीं चाहता है. बलकि चाहता है कि सबकी तोबह तर नौबत पुंचे. वो सबर करता है तो हमल कर रहा है. ताके लोग जो हैं वो खुदाओं के पास खुदाओं उसको जल्दी नहीं है. इस नट इन हरी. but he is not late वो देर से भी नहीं आए था बहुत ज़दाने वाला है और खुदा हुझी चाहता है कि इससे पहले कि वो इस दुनिया में आए हमें लोगों को खुदा की बादशाद के लिए त्यार करना है हमें लोगों की आहमियत को समयना है इसे पहले कि मैं आपके साथ चांद इक जो ज़ैसे आप से वादा किया था कल जानेंगे तो मैं ये जो आपके साथ जो शेयर कना चाहता हूं देखते हैं इसको मैं कट पहुंगा कैनी इस जी ये कुछ जो स्लाइडिस हैं वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहतू हूँ ये खुदाओं ने कैसे हमें बढ़ कर दी ये खुदाओं ने कैसे हमें सुभाला हम खुदाओं के शुकर अदा करते हैं उसके इस मुहब्बत के लिए उसके इस प्यार के लिए स्वाइड बढ़ कर दाएगा जाएग वो चलें तो ने मैं आपको बताना चाहतू कि जो मरी का मेरा प्रोग्राम था उसको मैं शेयर करना चाहता था लेकिन शायद वो इस डाइड़ जा मेरे से मिस होगी है तो इसको देख लाएगा जोड़ा से सिस्टम पिर मुझे परिशान कर रहा है तो तहर कोई बात ने तो मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि खुदाम के शुकर है कि इस जो मिशिन ट्रिप को मैं कुमिल करके जो वापस आपके पास आया हूँ तो यह खुदाम की मेरबान है खुदाम का फजल है कि खुदामन ने यह मौका बक्षा कि मैं आपके पास जो है दुबारा इस काम को करने के लिए हाजर हूँ तो आप दूआ कीजिएगा कि खुदामन आने मेले दिनों में जो भी हमारे प्लैन्स हैं उसमों खुदामन कामयाब करे और जो इस्टर के ज प्रोग्राम होगा आप आएं और जो इस प्रोग्राम में शामल हो और इसके बाद जो पाम संड़े की बादत है वो सुबस्ट सड़े दस बजे और फिर जो प्रोसेशन है वो डेर बजे होगा अपस वन जो प्रोसेशन होगा और आप जो इस प्रोग्राम में भी शामल हो और तीन बज़े खतम होगी जो मुक्ति लोग जहां वो कलमात पेश करेंगे और जो हमारी इस्टर की अभादात हैं वो पर इस तरीके से हैं इस सुबा संदाइज सर्विस जो है वो पांच बज़े होगी जिसके बाद आपके लिए पर फिर्स के इंतिजाम होगा और पर सब्सक्राइज साड़े दस बज़े इंग्लिश में और दो बज़े मारी जो मेंन सर्विस है अर्दू हिंदी की वो होगी और इसमें आपके लिए डिनर का भी इंतिजाम होगा तो आप ज़रूर इसमें शामल होए and once again I'm really thankful to all my brothers and sister particularly शब्तारिक साब जो अपी भी हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामल है और मैं आपके बताना चाहता हूँ कि आज UK time के मताभी के 2 बजे और पकिस्तन टाइम 6 बजे जोश्वा टीवी पे हमारा प्रोग्राम होगा तो आप जरूर से देखिएगा उटाव का पाकला में पेश करूंगा तो ये प्रोग्राम जो है ये पेस्बुक पे भी होगा यूट्यप पे भी होगा आप उस पे भी देख सकते हैं जोश्वा टीवी को आप लोगा जब करेंगे टेग करेंगे तो वहाँ पर आप इस प्रोग्राम को लाइव जो है वो देख पाएंगे दो पहर दो बजे UK time के मताभी और जो पाकिस्तनी time है शाम छे बजे ये प्रोग्राम होगा तो ज़रूर आप उसमें मारे साथ शामल होएगा तो मैं आप के लिए दुआ करना चाहता हूँ आएए हम सब मिलकर खुदाम के दुआ चुकें और दुआमा के खुदाम बजर्ग पाव खुदा तेरे शुकर तेरी तारीफ करते है ये तुने हमसे इसकदर प्यार किया ये तुने आसमाने में कामों को छोड़ा पैर खुदाम तो इस तुनिया में हा किया पैर खुदाम तुने हमारी खातर दुख और मसाइब और मसीब ने सही तुने अपने जान दे तुने इसलिए भी दुख सहा प्यार खुदावन हम इलतजा करते हैं तेरे लोगों के लिए प्यार खुदावन तो अपने लोगों को बड़ी बर्तद दे अकल, दानश और दानाई के लिए अता फरमा प्यार खुदावन हम तेरे शुकर अदा करते हैं प्यार खुदावन तो तुमाम इतजामात को अपने हाथों में लेना प्यार खुदावन हम तुमाँ बिमारों के लिए दूआ करते हैं कि तुने कुवत, सहित, अमुस्ती, इमत और ताकरता ताफरमा खुदावन इलतजा करते हैं जहां जहां भी तेरे लोग दुख और तकलीफ का शकार हैं खुदावन मुश्कलात में हैं तो उनकी सारी मुश्कलात को दो कर पर हमारे सारे जितने भी प्लैंज हैं खुदावन इसरे जितने भी अबादात के इंतजामात हैं उनको तो अपने हाथों में ले तुमाँ कलीसियों को खादमों को बड़ी बर्कत दे हमारी इस इलतजाँ को वर्याद को सुन और कबूल कर तेरी ये सु नाम में हम ये द्वा माते हैं आए मारे पाप तु जो आस्मान पर तेरा नाम पाक माना जाए तेरी बादशाहिया है तेरी मर्जी जैसे आस्मान पर पुरी होती है जमीन पर भी हो अमरे रोस के उठी आजमें बखश दे जिस अपने प्सुरुआरों को माफ करते हैं तो मैं अक्सर माफ करें उन्हें अजमाईश में पर ने दे बड़के बुराई से बचा नोंके बादशाहि कुदत और जनाब हमेशे तक तेरे हैं आमेन खुदावन अपना चेहरा आप पर जल्वा गरत उबाए खुदावन आपके बदन, जान और रू की उपास्त करे आपका बलाने वाला सचा वाइसे करेगा और अब मारे फ़ poziों मिसे का प्जवलाब की महबद खातरो की रिखाकत और शाहकत आपसे लेकर हमेशा तक आप सब के साथ, और दुनिया बर कमक्षी हैं के साथ अब से लेकर हमेशा उमेशा तक होती रहें आमे थैंक्यू जी खुदा हुना सुब को बड़ी बरकत दे और मैं एक पर फिर आप से माफ़ी चाता हूं कि कुछ ट्रांसमिशन में टेक्निकल प्रॉब्रम के वज़े से बीच में से प्रोग्राम बंद हो गया था तो कल सुबह आप से मुलाकात होगी नौ बजे तब तक के लिए पादिनोबल को जाद दीजिए ख़दा हुना आपके साथ हो और आपको अपने पना में रिके जरूर लिए किएगा प्रोग्राम दो बजे यूके टाइन किमता भी को जो पाटसान में प्रोग्राम लोग देख रहे हैं जोश्यो टीवी पे आप मेरे मैसेज को जबर सुनियेंगा ख़दा हुना आप सबको बड़ी बड़ कर दे गाड़ ब्लेस यू, हैवे ब्लेसे दे, बाई